आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे कि excel में डेट formuला कैसे यूज़ किए जाते हैं। डेट formula की ये पूरी सीरीज़ है जिसमें मैं आपको काफ़ी सारे डेट के डेट से रिलेटेड फॉर्मूलेज यूज़ करना सिखाऊंगा। और अगर आप ये मेरा वीडियो देख रहे हैं तो डिस्क्रिप्शन के दिए हुए लिंक से इस excel की वर्कबुक को डाउनलोड कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि मैं इसमें कौन-कौन से फॉर्मूले कवर करूँगा। इसमें मैं now, today, weekdays, text, month, day, month, year और ई ओ मंथ, ई जैसे कि यहाँ पे मैं टाइप करता हूँ eomonth, इस फॉर्मूले का यूज़ करना भी सीखेंगे। इसके अलावा डेट फॉर्म, डेट फंक्शन और work days, work days I N T L, network days और network days I N T L, ये कुछ फॉर्मूलाज यूज़ करना सीखेंगे। तो सबसे पहले हम शुरू से शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले अगर मुझे मेरे excel पे डेट टाइप करनी है तो आज जैसे डेट है मेरे पास एक सितंबर, तो एक सितंबर टाइप कैसे करेंगे? मेरे पास जो डेट का फॉर्मेट है वो है M M D D Y Y. तो इसको आप अगर चेंज करना चाहें तो कैसे चेंज करेंगे? आप अपने कंट्रोल पैनल में जाएंगे या रीज़न में जाएंगे, रीज़न में जाके आप यहाँ पे फॉर्मेट, फॉर्मेट पे जाके चेंज कर सकते हैं। साथ के साथ यहाँ पे सॉर्ट डेट, यहाँ पे D D M M Y Y भी टाइप कर सकते हैं। डेट फॉर्मेट यूज़ करूँगा वो है M M D D Y Y. Okay, तो डेट किस तरीके से टाइप करते हैं? सबसे पहले मुझे अगर टाइप करनी है डेट तो एक सितंबर नाइन वन और टू थाउजेंड नाइनटीन। ओके, तो यहाँ पे मैंने दो से तीन सेकंड ले लिए और मुझे याद भी करना होगा कि हाँ आज क्या डेट है। बट excel में हमारे पास एक फीचर है जिसकी वजह से हम बिना कोई वक्त गवाए डेट इंसर्ट कर सकते हैं। उसके लिए कंट्रोल सेमीकोलन डेट, मुझे डेट याद करने की कोई ज़रूरत नहीं है। इसके अलावा अगर मुझे टाइम भी चेक करना है तो क्या करना पड़ेगा, कंट्रोल शिफ्ट और सेमीकोलन, जिससे मेरे पास करंट टाइम आ जाता है, current date and current time. Okay, same इसके लिए हमारे पास एक formula भी दिया हुआ है। जैसे कि अगर मैं यहाँ पे नाउ यूज़ करता हूँ, नाउ ब्रैकेट स्टार्ट और ब्रैकेट क्लोज, देन एंटर, तो देखिए मेरे पास डेट एंड टाइम दोनों आ जाते हैं। अगर मुझे फॉर्मूले की हेल्प लिए बगैर ये टाइप करना है तो कैसे करूँगा, मैं यहाँ पे जाऊँगा control semicolon space control shift and semicolon. इन दोनों में फ़र्क क्या है? इन दोनों में फ़र्क ये है कि जैसे ही आप वर्कबुक यानी ये फाइल क्लोज करके किसी और दिन ओपन करेंगे तो ये जिस समय आप ओपन करेंगे ये वर्कबुक उस समय का टाइम और डेट दोनों आएगा। इसमें ऐसा नहीं है, ये फिक्स हो चुका है बट ये फिक्स नहीं हुआ है। जैसे ही आपकी किसी अल्टरनेट डे पे किसी और दिन ये वर्कबुक ओपन होती है या आज ही किसी और टाइम पे ये वर्कबुक ओपन करनी होती है तो टाइम चेंज हो जाएगा, और किसी और दिन होती है तो यहाँ पे डेट चेंज हो जाएगी। तो इसके अलावा यहाँ पे टुडे के फॉर्मूले, टुडे के केस में भी यही सेम चीज़ होगी। यहाँ पे हम ब्रैकेट स्टार्ट ब्रैकेट क्लोज और एंटर। तो यहाँ पे भी अगर किसी और दिन मैं यहाँ पे वर्कबुक ओपन करता हूँ तो टुडे की डेट नज़र आएगी, तो यहाँ पे उसी दिन की डेट नज़र आएगी जिस दिन ये वर्कबुक ओपन होगी, ठीक है। तो प्लीज़ इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें कि हाँ, अगर आपको ऐसा नहीं करना तो इसको स्पेशल पेज ज़रूर कर लें। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, कुछ फॉर्मूले सीखते हैं। अगर मुझे यहाँ पर डेज़ के नेम लेने हैं, डेज़ यानी मेरे को चाहिए कि यहाँ पर डेट की जगह डेज आए, मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे, तो मैं क्या करूँगा, सबसे पहले मैंने यहाँ पे डेट रेफरेंस सेल में ले आया, ओके, देन सेलेक्ट करके control one, control one for format cell, format cell पे जाके यहाँ पे कस्टमाइज पे जाके कस्टमाइज में मैं यहाँ पे फोर टाइम डी प्रेस करूँगा और ओके, तो मेरे पास यहाँ पे डेज नेम आ जाते हैं, ठीक है। सेम अगर मुझे किसी फॉर्मूला के थ्रू करने हैं तो उस फॉर्मूला का नाम है टेक्स्ट फॉर्मूला, तो यहाँ पे टेक्स्ट फॉर्मूले का यूज़ करूँगा। टेक्स्ट फॉर्मूला हमारा और भी काफ़ी जगह पे यूज़ होता है, धीरे आगे आने वाली वीडियोस में मैं इसके एडवांस यूज़ बताऊंगा आपको, ठीक है। तो टेक्स्ट, टेक्स्ट के बाद इसमें डेट सेलेक्ट करेंगे, कौन सी डेट, एंड then format. ध्यान रखने वाली बात यह है कि अगर मैं यहाँ पे टू टाइम डी प्रेस करूँगा और एंटर प्रेस कर, एंटर करूँगा तो यहाँ पे उस महीने का दिन नज़र आएगा कि हाँ इस महीने में ये कौन से दिन, यानी कह सकते हैं कि ओनली डेट, यानी उन्नीस, पंद्रह, तीस, ये हमारी जैसे डेट होती है वो दिन नज़र आएगा, उस महीने का कौन सा दिन है। अगर तीन बार मैं डी प्रेस करता हूँ तो यहाँ पे शॉर्ट फॉर्म में वीक डेज आएंगे, और अगर फोर टाइम डी प्रेस करता हूँ तो फुल स्पेलिंग के साथ यहाँ डेज नज़र आएंगे। सेम अगर मुझे आ, मैं डेट डे फॉर्मूले से क्या यूज़ होता है, डे फॉर्मूला जो होता है आपका वो दिन शो करता है कि कौन सा दिन है, डे, यहाँ पे सीरीज नंबर एंटर, एंड मैंने यहाँ पे देखिए डे, यहाँ पे डे कैल निकाल के दे देता है कि कौन सी डेट है, उन्नीस, पंद्रह, तीस, ये हमारी डेट है यहाँ पर, ठीक है। सेम इसी तरीके से अगर मुझे मंथ काउंट करना है, यानी मंथ निकालना है तो कैसे, मैं क्या करूँगा यहाँ पर is equal to this control enter, यहाँ पे मेरे पास डेट है, अब डेट को मुझे मंथ में कन्वर्ट करना है तो control one for format cell, इसके बाद मैं यहाँ पे जाऊँगा और फोर टाइम एम प्रेस कर दूंगा, और ओके। यहाँ पे मंथ नेम आ जाते हैं, ठीक है। सेम इसी तरीके से अगर मुझे टेक्स्ट फॉर्मूला के थ्रू मंथ लेके आना है, यानी किसी फॉर्मूला के थ्रू, तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, यहाँ पर सबको सेलेक्ट कर लेते हैं एक बार, ठीक है, और मैं रेफरेंस टेक्स्ट, ओके, यहाँ पे रेफरेंस यानी किस डेट को मुझे मंथ में कन्वर्ट करना है, कॉमा इन्वर्टेड कॉमास यानी एक्सटेंशन में मुझे क्या देना पड़ेगा, फोर टाइम एम। अगर मैं टू टाइम एम देता हूँ तो देखिए क्या होता है, तो देखिए टू टाइम एम प्रेस करने पे मुझे यहाँ पे मंथ का नंबर नज़र आता है। सेम अगर इसी तरीके से मैं यहाँ थ्री टाइम प्रेस करता हूँ एम तो मुझे क्या नज़र आएगा, शॉर्ट फॉर्म में मंथ नेम। और अगर मैं फोर टाइम प्रेस करता हूँ तो मुझे नज़र आएगा फुल स्पेलिंग ऑफ मंथ, ठीक है, जुलाई, मार्च, फेब, नवंबर, सेम इसी तरीके से। अगर मुझे यहाँ पे मंथ नंबर चाहिए तो मैं मंथ का फॉर्मूला यूज़ करूँगा, मंथ सीरीज नंबर मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ पहले month, then select control enter. तो देखिए यहाँ पे मंथ नंबर नज़र आ गया, जैसे कि यहाँ पे मार्च चल रहा है तो तीन, फेब चल रहा है तो दो, ओके। ईयर के लिए मुझे यहाँ पे ईयर का फॉर्मूला, ईयर का जो सिंटेक्स है वो बड़ा बाकी फॉर्मूलाज की तरह सिंपल ही है, ईयर, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने एंटर, एंटर के बाद ये सिर्फ मुझे क्या देगा, ईयर का नंबर, यानी कौन सा ईयर है ये, नाइन, ये है उन्नीस सौ निन्यानवे, तो यहाँ पे उन्नीस सौ निन्यानवे ही टाइप होगा, ठीक है। और आगे बढ़ते हैं, ये जो फॉर्मूले हैं ये बहुत यूज़फुल फॉर्मूले हैं, जिसमें हम कैसे हम last day of month, last day of month, last date of month कह सकते हैं इसको, लास्ट डेट ऑफ मंथ यहाँ पे कैसे कैलकुलेट करते हैं। तो इसके लिए जो हमारा फॉर्मूला होता है वो है E O month, E O month start date, इसका सिंटेक्स है स्टार्ट डेट देन मंथ। अगर मुझे सेम मंथ की लास्ट डेट चाहिए तो मुझे यहाँ पे ज़ीरो प्रेस करना होगा, ठीक है, और ब्रैकेट क्लोज। तो देखिए मुझे ये last date of month calculate करके दे रहा है। यहाँ पे देखिए अगर आपको पता है कि हाँ उन्नीस सौ निन्यानवे में आपको पता करना उन्नीस सौ निन्यानवे में फेब की लास्ट डेट क्या थी और 2000 की क्या लास्ट डेट थी, तो ये अपने आप ही कैलकुलेट कर लेगा, ठीक है। सेम एक चीज़ और, अगर मुझे ये कैलकुलेट करना है कि नेक्स्ट डेट की, नेक्स्ट मंथ की फर्स्ट डेट किस तरीके से निकालूं, नेक्स्ट डेट की फर्स्ट डेट, नेक्स्ट मंथ की फर्स्ट डेट किस तरीके से यहाँ आएगी, क्योंकि मेरे पास यहाँ डिफरेंट डिफरेंट डेट है, तो नेक्स्ट मंथ की फर्स्ट डेट कैसे कैलकुलेट करूँ। तो again E O month start date, okay, ठीक है। इसके बाद मंथ, मंथ कैसे, मंथ अगर मुझे नेक्स्ट मंथ की फर्स्ट डेट निकालनी है तो यहाँ पे मुझे सेम मंथ का एंड निकालना पड़ेगा। तो सेम मंथ का एंड निकालने के बाद यहाँ पे मैं plus one, plus one for next day, okay. तो यहाँ पे एंटर, और आप देखेंगे कि यहाँ पे उस नेक्स्ट मंथ की फर्स्ट डेट आ जाती है, जैसे अप्रैल के, हाँ सॉरी मार्च के बाद अप्रैल की फर्स्ट डेट, ठीक है, और यहाँ पे फेब के बाद फर्स्ट मार्च। सेम इसी तरीके से सारी की सारी डेट कैलकुलेट कर दी। अगर आप फॉर्मूला देखना चाहते हैं तो आप फॉर्मूला टेक्स्ट, ओके, मैंने यहाँ पे जो फॉर्मूला यूज़ किया है वो ये है, ठीक है। सेम इसी तरह आगे बढ़ते हैं, हम, हम सीखेंगे इसमें डेट किस तरीके से निकालते हैं। सपोज आपके पास ईयर अलग है, मंथ अलग है और डे अलग है, तो अगर आपको इसको कंबाइन करके डेट में कन्वर्ट करना है तो इसके लिए डेट फंक्शन यूज़ करेंगे। सबसे पहले ये सिंटेक्स में पूछ रहा है ईयर, ईयर, इसके बाद month, month, then day, okay. तो यहाँ पे मेरे पास ये डेट शो कर देता है, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर मैं कुछ नए फॉर्मूले, ये नए फॉर्मूले एक्सेल 2010 से, जैसे कि मैं ये जो येलो हाईलाइट है ये 2010 में रिलीज़ हुए थे, इनका यूज़ कैसे होता है वो भी मैं बताऊंगा, और इसके ट्रेडिशनल फॉर्मूले जो वर्क डेज और नेटवर्क डेज फॉर्मूले इसका भी यूज़ करना मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। ये दोनों ही फॉर्मूले आज भी एक्टिव हैं, यानी अलग-अलग डेट फीचर में हम यूज़ कर सकते हैं। लेकिन जो 2010 वर्जन यूज़ कर रहे हैं, 10 वर्जन के बाद के वर्जन यूज़ कर रहे हैं, उनको मैं हिदायत दूंगा कि ये फॉर्मूले यूज़ करना शुरू करें, ये बहुत ही बढ़िया फॉर्मूले है, ठीक है। सबसे पहले हम यूज़ करते हैं वर्क डेज। वर्क डे में क्या होता है कि अगर हमारे पास कोई काम आया, काम आया आज शाम 4 बजे, ठीक है, तो मैं वर्किंग डे कब से काउंट करना शुरू करूँ? मैं वर्किंग डे काउंट करना शुरू करूँगा नेक्स्ट डे से, ठीक है। तो नेक्स्ट डे से मेरे पास पाँचवें दिन बाद क्या तारीख होगी, मुझे ये काउंट करना है, ठीक है। यानी 5 दिन की डेडलाइन, डेडलाइन है तो पाँचवें दिन मेरे पास क्या डेट होगी। तो यहाँ पे मैं नेटवर्क, ओ सॉरी वर्किंग डेज का फॉर्मूला लगाता हूँ, work days start date days, okay. इसके बाद मेरे पास डे कितने हैं, 5, ठीक है। अब एक चीज़ ध्यान रखने वाली बात यह है कि ये सिर्फ वर्किंग डे काउंट करता है, यानी मंडे टू फ्राइडे काउंट करता है, ठीक है। सेम इसी तरीके से अगर हमें सिर्फ संडे हॉलीडे मिलता है तो, तो ये सिखाऊंगा मैं नेक्स्ट फॉर्मूला में, ठीक है। तो ये क्वेश्चन अपने दिमाग में रखना कि अगर मुझे सिर्फ संडे काउंट करना हो तो, ठीक है, इसके लिए हम यूज़ करते हैं working day I N T L, ठीक है। लेकिन अभी हम किस पे हैं, वर्क डेज फॉर्मूला पे। तो मैंने क्या, 5 दिन के बाद की डेडलाइन चाहिए मुझे, लेकिन इस डेडलाइन में मेरा हॉलीडे जो है वो इंक्लूड ना हो, ठीक है। यानी हॉलीडेज जो है उसको भी ये छुट्टी वाले दिन की तरह कंसीडर करें। तो यहाँ पे मैं एक दिन बढ़ाने के लिए हॉलीडे सेलेक्ट कर लूँगा, यानी हॉलीडे के अलावा जो दिन हो वही वर्किंग डेज में काउंट हो। तो नेटवर्क हमारे पास वर्किंग डे क्या होगा, छुट्टी के बाद का डे, ठीक है। तो मैंने रेंज सेलेक्ट कर ली हॉलीडेज और यहाँ पे एंटर। तो मेरे पास नाइन्थ चेक करते हैं मैनुअल, जैसे आज मेरे पास काम आया तो आज का दिन मैं काउंट नहीं करूँगा, ध्यान से, एक दो तीन चार पाँच, तो पांचवा दिन क्या है मेरे पास, नाइन्थ अगस्त, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब जो फॉर्मूला हम सीखेंगे वो है working day I N T L. Working day I N T L, इस फॉर्मूले का एडवांटेज क्या है हमारे पास कि इसमें अगर हमारी company और हमारी कंट्री के अंदर अगर हॉलीडे कोई specific holiday like Sunday only और फ्राइडे और सैटरडे इस तरीके से कैलकुलेशन होती है, तो अब यहाँ पे हमारे पास ये बहुत ही अच्छा फॉर्मूला है। चलिए शुरू करते हैं इस फॉर्मूले को। Work working day I N T L, start date, syntax इसका पढ़ेंगे सबसे पहले, start date, start date, okay, days, days five same. Then देखिए हमारे पास ये लिस्ट ऑफ हॉलीडे आ रही है, यानी किस किस डेट को हमारा वीकेंड हो सकता है। तो सपोज कि मेरा अभी वीकेंड क्या है, सैटरडे संडे, और अगर ओनली संडे हो तो उसको भी मैं कंसीडर कर सकता हूँ, तो उसके लिए मुझे प्रेस करना होगा इलेवन, लेकिन मैं यहाँ पे सैटरडे संडे ले रहा हूँ, ओके। और देन हॉलीडे, हॉलीडे की मैं सिर्फ रेंज दूंगा और इसको मैं फ्रीज कर दूंगा और एंटर। तो देखिए मेरे पास यहाँ पे नाइन कैलकुलेट हो रहा है। अगर मैं यहाँ सिक्स करता हूँ तो यहाँ पे देखिए डेट क्या आ रही है, सैटरडे संडे यहाँ पे छोड़ के नेक्स्ट डेट शो हो रही है, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि ये सैटरडे संडे काउंट नहीं करेगा। सेम अगर मेरे पास हॉलीडे, इंडियन हॉलीडे कौन सी है, इलेवन सॉरी सिर्फ संडे को है, तो तो क्या होगा, ये फिर से किस पे आ जाएगा, नाइन, क्योंकि मैंने यहाँ सिक्स डे, सिक्स डे कैसे, और यहाँ पे इलेवन, तो कैलकुलेट कैसे करेंगे, तो यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच छः, तो देखिए यहाँ पे मैंने संडे को भी सैटरडे को काउंट किया, तो इसके बाद यहाँ पे डे क्या, डेट क्या आई, नाइन्थ अगस्त। और यहाँ पे क्या है, यहाँ पे जब मैंने सैटरडे संडे काउंट तो दो दिन बढ़ जाते हैं, तो कौन कौन से, यहाँ पे तीन बढ़ जाता है और यहाँ पे दस बढ़ जाता है, ठीक है। सेम मेरे पास एजिंग, एजिंग क्या होता है, एजिंग का मतलब होता है कि इस डेट से इस डेट तक कितने दिन काउंट हो सकते हैं, इसे कहते हैं एजिंग। एजिंग दो डेट्स के बीच के दिन का डिफरेंस निकाल के हमें देता है। तो इस डिफरेंस को निकालने के लिए हमें क्या ध्यान दें, तो हम यूज़ करते हैं नेटवर्क डेज का फॉर्मूला, ठीक है। तो इस फॉर्मूला के अंदर हम, हमें चाहिए होता है कि सैटरडे संडे हट जाएं, हॉलीडेज हट जाएं, ठीक है। तो इसको कैसे काउंट करेंगे, ठीक है। हाँ सॉरी, एक चीज़ बताना भूल गया कि जो वर्क डेज होता है उसमें हमारा नेक्स्ट डे से काउंट करना शुरू होता है, ठीक है। क्योंकि मैंने जैसे ही बता, पहले बताया कि अगर मुझे आज साढ़े चार बजे शाम को काम आए तो मेरा वर्किंग डे तो जा चुका है पूरा का पूरा, तो नेक्स्ट डे से स्टार्ट होगा। तो इसी वजह से ये कैलकुलेशन जो होती है इसमें कैलकुलेट करेगा सेकेंड ऑफ अगस्त से। लेकिन नेटवर्क डेज में क्या होता है, ये करंट डे को भी कैलकुलेट करता है और तभी दिन बताता है। जैसे कि देखते हैं यहाँ पे network days, okay, start date days और एंड डेट क्या होगी। अब मैं यहाँ पे ट्वेल्व ले रहा हूँ, ट्वेल्व, ओके। इसके बाद हॉलीडे, हॉलीडे रेंज दी मैंने और इसको फ्रीज कर दिया और एंटर। तो देखिए यहाँ पे मैंने सिक्स काउंट किया था, देखिए यहाँ पे सिक्स आ रहा है, ठीक है, लेकिन यहाँ पे क्या आ रहा है सेवन। तो सेवन इस वजह से आ रहा है क्योंकि वो सेम डे को भी काउंट करेगा जिस दिन से मैं डेट कैलकुलेट करना स्टार्ट करूँगा। तो हमेशा आपको ये बात ज़रूर याद रखनी है कि वर्क डेज और नेटवर्क डेज में क्या डिफरेंस है। नेटवर्क डेज उस सेम डे को भी काउंट करेगा और नेटवर्क डेज नेक्स्ट डे से काउंट करना स्टार्ट करेगा, ठीक है। और अब चलते हैं नेटवर्क डे I N T L. तो सेम जो जैसा इस फॉर्मूले के अंदर हमें एडवांटेज हुआ था हॉलीडेज अपने हिसाब से चूज़ करने का, तो यहाँ पे भी हमें सेम चीज़ मिलेगी। यहाँ पे नेटवर्क डेज I N T L, ठीक है, स्टार्टेड दिस, और इसके बाद एंड डेट, एंड डेट मेरे पास है ट्वेल्थ अगस्त, ओके। इसके बाद डेट, डेट में यहाँ पे जो हॉलीडे लूँगा तो वो सैटरडे संडे, तो यहाँ पे वन, और इसके बाद मैं रेंज दूंगा किसकी, यहाँ पे हॉलीडेज़ की, फिक्स एंटर। तो ये देखिए सेवन डेज सेम काउंट करा है। लेकिन अगर मैं यहाँ पर सिर्फ संडे की हॉलीडे लेता हूँ और इलेवन प्रेस कर, eleven for only Sunday, enter press किया तो देखिए मेरे पास नाइन वर्किंग डे काउंट करेगा, कहाँ से कहाँ तक, एक से बारह तारीख तक, ठीक है। चेक करते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात, और ये आ, सात के बाद होता है आठ। एक बार दोबारा से काउंट करते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात आठ और एक ये नौ, ठीक है। तो यहाँ तक बारह तारीख तक नौ दिन काउंट करते हैं, ठीक है। तो आशा करता हूँ आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा, और पसंद आया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।